Hello friends, welcome back to my YouTube channel. कैसे हैं आप सब लोग? I wish आप सब अच्छे होंगे। आज मैं आपको यहाँ बना के दिखाने वाली हूँ बाज़ार जैसा बिल्कुल फ्लफी एंड जालीदार dhokla, जिसके लिए हमने एक कटोरी बेसन लिया है और हाफ हाफ कटोरी हमने पानी एंड दही लिया था, जिसको मैंने मिक्स करके छाछ बना लिया है। और अब इस दही एंड छाछ वाले मिश्रण को मैं धीरे धीरे इसमें ऐड करूँगी ताकि इसमें लम्स ना पड़े और मैं फिर इस मिश्रण को दो मिनट तक चलाती रहूँगी। दो मिनट चलाने के बाद हमने इसमें ऐड करना है अपने स्वाद अनुसार नमक और चुटकी भर हल्दी। हल्दी बहुत ज़्यादा मत डालिएगा, अदरवाइज़ वो बहुत पीला पीला सा लगने लगता है, dhokla आपका अच्छा नहीं बनेगा। उसके बाद हम इसे धीरे धीरे एक ही साइड में लगातार जो है पाँच मिनट तो चलाना ही चलाना है, ठीक है। अगर आप इसको एक दिन के लिए रख दें, रात भर के लिए, और सुबह बनाएंगे तो बहुत ज़्यादा अच्छा dhokla बनता है इसका। अदरवाइज़ आपको अभी बनाना है तो मैं आगे बताती हूँ कि आप दस मिनट बाद कैसे बना सकते हैं। जब ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा तो हम इसे ढककर दस से पंद्रह मिनट के लिए रख देंगे। वैसे तो दस मिनट इनफ है। और साथ साथ हम जो है अब अपना नींबू मिर्च काट लेते हैं, जो इसका एक घोल बनेगा, हमें पानी का इसके ऊपर डालना रहता है खट्टा मीठा। साथ में मैंने इसमें ये जाली देखी, इसमें फिट नहीं हो रही थी क्योंकि ढोकले का जो बर्तन है मेरा ये एल्यूमिनियम वाला, इसके बीच में एंड कढ़ाई के बीच में थोड़ा स्पेस रहेगा तो ज़्यादा अच्छा रहता है। अब मैं ये जो है मेरा जो एल्यूमिनियम वाला बर्तन है जिसमें मैं बनाने जा रही हूँ, इसको मैं ग्रीस कर लेती हूँ ऑयल से। अच्छे से मैं ग्रीस कर लूँगी इसे चारों तरफ से, ताकि अपना जो है ये पेस्ट बेसन वाला चिपके नहीं। पानी में भी उबाल आ गया है। अब जब हमें ये इसमें डालना है उससे जस्ट पहले हम इसमें एक जो है इनो का पैकेट ऐड करेंगे और जो है छोटी एक चम्मच हमने इसमें बेकिंग पाउडर डाला है और अच्छे से हम मिक्स करेंगे इसे। पाँच मिनट तक हमें फिर से मिक्स करना है। ये देखिए ऊपर आ गया है ये फूल के। और अब इस पूरे मिश्रण को हम इसमें डाल देंगे। अब ये फूलेगा इसलिए मैंने इसमें जगह छोड़ी है, पूरा नहीं भरा है। जो गर्म पानी हुआ था वहाँ हमने इसको रख दिया है और ढक दिया है ताकि स्टीम बने और वो स्टीम में पूरा पक जाए। हम करीब पंद्रह मिनट बाद उसे देखेंगे। साथ में हम बनाते हैं अपना मिश्रण खट्टा मीठा पानी वाला। उसके लिए हमने कड़ी पत्ता ले लिया है। आप देखिए गाइस, हम इसमें डाल रहे हैं राई। राई को चटका लेंगे, राई या फिर आप सरसों ले सकते हैं।
सरसों डालने के बाद हमने इसमें हरी मिर्च डाल दी है, कड़ी पत्ता डाल दिया है। अब इन दोनों को हम अच्छे से भून लेंगे। ये जो मेरा कड़ी पत्ता है, आप यकीन नहीं करेंगे 20 से 21 दिन पुराना है और देखिए कितना फ्रेश है। कैसे फ्रेश है वो मैं आपको एक शॉर्ट में मैंने शायद बता दिया है या मैं वो शॉर्ट जल्दी ही पोस्ट करने वाली हूँ। अब ये हमें खट्टा, मीठा और नमकीन पानी चाहिए तो हम इसमें सारी चीज़ें ऐड कर रहे हैं। नमकीन के लिए नमक, कुछ चीनी डालेंगे इसमें हम बाद में। और अभी जो मैंने नींबू डाल दिया है, नींबू का रस, वो आप अपने स्वाद के हिसाब से डाल सकते हैं। देखिए पानी को उबाल लेंगे ऐसे और फिर ठंडा करने के लिए रख देंगे। चलिए अब dhokla चेक करते हैं। ये देखिए बन गया है हमारा dhokla भी। टूथपिक से बिल्कुल भी चिपका नहीं है। तो हम गैस बंद कर देंगे और ये गैस बंद करने के बाद 10 मिनट बाद हम इसे निकालेंगे। चारों तरफ से हम इसको थोड़ा सा जो है चाकू से हटाएंगे और उसके बाद हम इसको पलट देंगे थाली में। और इस तरीके से हमने इसको निकाल लिया है। ये देखिए कितने सारे एयर पॉकेट्स हैं इसमें, जिससे कि ये बहुत जालीदार और फ्लफी बनता है। जितने ज़्यादा एयर पॉकेट्स होते हैं उतना अच्छा होता है dhokla हमेशा। ये मैंने इसको काट लिया है, अभी मैं देखिए आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, और हमने ये हरा धनिया डाल दिया है। उसके बाद जो हमने खट्टा मीठा नींबू वाला चीनी वाला जो हमने पानी बनाया था वो हम इस पे डालेंगे। ठंडा हो गया है वो, उसको ठंडा करके ही डालें।
मेरे तो मुंह में पानी आ रहा है इसको देख के, बहुत टेस्टी लग रहा है ये।
ये तैयार है हमारा dhokla. ये आप टिश्यू पेपर में लपेट के रखेंगे तो फ्रेश रहेगा। Thank you so much guys. Subscribe करें, लाइक करें, शेयर करें।